Hello everyone, क्या आप भी अपनी कंपनी की हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी पे पूरी तरह डिपेंड हैं? तो आज की वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि पूरी तरह से कंपनी की हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी पे डिपेंड रहने में क्या क्या रिस्क आपके लिए हो सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में हम आपको बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन आपको देंगे जो कि बहुत ही कम प्राइस में प्रोटेक्शन ऐड कर सकते हैं और अपनी और अपनी फैमिली की फाइनेंशियल लाइफ को काफ़ी अच्छा बना सकते हैं। सो, अगर आपका इसका प्रॉपर सॉल्यूशन चाहिए तो वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि आधी वीडियो में आप इसको अच्छे से समझ नहीं पाएंगे। मैं Ajit Sehrawat आपका अपने इस चैनल पे welcome करता हूं। इस चैनल पे हम रेगुलर इंश्योरेंस और इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इंडिया के बहुत बड़े ब्रोकर upstox का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिस पे क्लिक करके आप अपना Demat account open कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ अदर कंपनीज़ के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि इंडिया की top three health insurance companies कौन सी है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले बात करते हैं क्या क्या रिस्क हैं। सबसे पहला जो रिस्क है वो है लो सम इंश्योर्ड और लो अवेयरनेस, यानी कि कम इंश्योरेंस अमाउंट और बहुत ही कम इंफॉर्मेशन। देखिए, corporate policy जो होती है वो टेलर मेड पॉलिसी होती है, यानी कि जो कंपनी की एच आर टीम है वो अपने हिसाब से इंश्योरेंस कंपनी से फीचर्स को ऐड करवा सकती है और फीचर्स को कम भी करवा सकती है। जितने ज़्यादा फीचर्स ऐड होंगे उतना ज़्यादा प्रीमियम इंक्रीज़ होगा और जितने ज़्यादा फीचर्स कम होंगे उतना प्रीमियम कम होगा। सो, बहुत सारी कंपनीज बहुत सारी लिमिटेशंस के साथ पॉलिसी होल्डर को पॉलिसी देती हैं। Almost up to ninety percent employees को यह इन्फॉर्मेशन होती है कि उनके पास एक हेल्थ इंश्योरेंस है, बट उनकी टर्म एंड कंडीशन उनको जब पता चलती है जब वो क्लेम लेने जाते हैं, और जब क्लेम लेने जाते हैं तो पता चलता है कि उस पॉलिसी पे बहुत सारी लिमिटेशन है। और जो मोस्टली एम्प्लॉयज़ को हेल्थ इंश्योरेंस की प्रोटेक्शन मिलती है उसका जो सम इंश्योर्ड होता है ज़्यादातर दो लाख से दस पंद्रह लाख के बीच में आपको मिलता है, जो कि आज के ट्रीटमेंट के हिसाब से काफ़ी लो सम इंश्योर्ड है। और अगर आपके पास कोई बैकअप प्लान है तो आप कंपनी की corporate policy के बाद अपने हेल्थ इंश्योरेंस प्लान को यूज़ कर सकते हैं। जो कि दूसरा जो रिस्क है वो है नो प्रोटेक्शन गारंटी, यानी कि जैसे ही आप जॉब छोड़ते हैं आपकी जो प्रोटेक्शन है वो हट जाती है। और जैसे कि हम सबको पता है कि मेडिक्लेम इंश्योरेंस में वेटिंग पीरियड्स होते हैं। अगर कल को आपको कोई जॉब छोड़नी पड़ती है या किसी रीज़न से आप जॉब नहीं कर पाते हैं तो आपका जो इंश्योरेंस कवरेज है वो उसी समय हट जाएगा। अगर आप कोई नई health insurance policy, retail policy लेते हैं तो उसमें वेटिंग पीरियड्स होते हैं, अलग अलग waiting periods, one month, two years, three years, pre existing waiting periods etcetera.
यानी कि अगर उस वेटिंग पीरियड के दौरान अगर आपको कोई डिजीज़ आ जाती है जो वेटिंग पीरियड वाली है, तो जो भी आपका हॉस्पिटलाइजेशन का एक्सपेंसेस है वो आपको अपनी पॉकेट से पे करना होगा, जो अगेन एक बहुत बड़ा रिस्क है। और थर्ड जो कि बहुत ही बड़ा रिस्क है वो है no coverage after major illness, यानी कि एक बार अगर आपको कोई मेजर इलनेस हो गई, यानी कि कोई क्रिटिकल डिजीज़ हो गई, तो कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी आपको पॉलिसी नहीं देगी। ज़्यादातर जो एम्प्लॉय होते हैं वो पच्चीस साल से पचास साल की एज के बीच में या पचपन साल की एज तक काम करते हैं और उसी समय तक corporate policy पे डिपेंड रहते हैं। और इसका जो टाइम पीरियड होता है वो काफ़ी लंबा होता है और जिस हिसाब से आजकल जो बीमारियां चल रही हैं और रिस्क है उस हिसाब से पूरे चांसेस है कि इस टाइम फ्रेम के दौरान अगर कोई मेजर इलनेस हो जाती है, कोई क्रिटिकल डिजीज़ हो जाती है, कोई मेजर एक्सीडेंट हो जाता है, तो उस समय के बाद आपको प्रैक्टिकली जॉब करना थोड़ा चैलेंजिंग होगा और कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी आपको फ्रेश पॉलिसी नहीं देगी। कुछ प्रोडक्ट होते हैं जो स्पेशली डिजीज़ के लिए बनाए गए हैं, बट उनमें काफ़ी लिमिटेशन होती है और प्रीमियम भी काफ़ी हाई होता है। सो, हमारे हिसाब से आपको एक बैकअप प्लान रखना चाहिए। अब बात करते हैं सॉल्यूशन के बारे में कि कॉर्पोरेट हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के साथ हमें कौन सा बैकअप ऐड करना चाहिए ताकि हम अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें। मोस्टली लोग जो है super top up plan buy करते हैं, जिसमें कोई बुराई नहीं है, वो भी हमें एक बैकअप देता है, बट हमारे हिसाब से जो डिडक्टेबल अमाउंट होता है mostly super top up plans में थोड़ा ज़्यादा मिलता है और जो फीचर्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा मल्टीपल नहीं होते हैं। सो, हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन लेके आए हैं जो है H D F C Ergo का optima Secure. हम इसमें आपको बताएंगे कि कैसे आप इसमें बेनिफिट ले सकते हैं और कैसे हाई रिस्क कवर ले सकते हैं। इस वीडियो में हम इस प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे, अगर आपको पूरा प्रोडक्ट देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चेक कर लीजिएगा। इस प्लान में भी सुपर टॉप अप प्लान की तरह आपको एक डिडक्टेबल अमाउंट सेलेक्ट करना होगा जो है twenty five thousand, fifty thousand और वन लाख। इनमें से जो भी आप डिडक्टेबल अमाउंट सेलेक्ट करते हैं वो या तो आप अपनी पॉकेट से पे करेंगे या कंपनी की corporate policy से पे कर सकते हैं और उसके बाद जितनी भी क्लेम्स हैं आप इस प्लान को यूज़ करके अपने क्लेम्स को पे कर सकते हैं। इसको हम आपको एक एग्जांपल से समझाते हैं। हमने जो एग्जांपल लिया है टू अडल्ट और टू चाइल्ड का लिया है फोर्टी की एज में, जिसमें फिफ्टी थाउजेंड के डिडक्टेबल अमाउंट पे ट्वेंटी टू थाउजेंड का प्रीमियम पे करना होगा और वन लाख के डिडक्टेबल अमाउंट पे eighteen thousand three hundred and fifty eight rupees का प्रीमियम पे करना होगा और कुल अठारह हज़ार रुपये स्पेंड करके आप इस प्लान में फर्स्ट डे से बीस लाख रुपए का कवरेज और दो साल में गारंटीड नो क्लेम बोनस के साथ तीस लाख का कवरेज और अनलिमिटेड रीस्टोर बेनिफिट के साथ आप बहुत सारा कवरेज इस प्लान से ले सकते हैं। और इस प्लान में कोई लिमिटेशन नहीं है किसी तरह की, कोई रूम रेंट की, कोई डिजीज़ पे मॉडर्न ट्रीटमेंट, यह प्लान एक फीचर से फुली लोडेड प्लान है, ना ही आपको कोई नॉन पेबल आइटम्स, कंज्यूमेबल्स की भी पेमेंट आपको अपनी पॉकेट से पे करनी होगी। सो आज के हिसाब से जो भी best feature health insurance plan में होने चाहिए इस प्लान में अवेलेबल है, जो आप बहुत ही कम प्रीमियम पे करके अपने लिए एक बहुत अच्छा बैकअप प्लान बना सकते हैं। और पाँच साल के बाद आप इस प्लान को आप डिडक्टेबल अमाउंट भी हटवा कर एक नॉर्मल पॉलिसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। सो, हमारे हिसाब से हमें सिर्फ corporate policy पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, अपने लिए एक बैकअप प्लान ज़रूर ऐड करना चाहिए, जिसके फीचर्स हमने इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दी है। लाइक और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। Finally thank you for watching.